जय हिंद डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और आपकी इस प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं और भी ज़्यादा शार्पनेस लाने के लिए फोर्स एकेडमी आपके साथ में है। और बच्चों, आज की सीरीज में हम आप लोग लेकर के आए हैं कुछ प्रीवियस ईयर्स के paper. आज के इस वीडियो लेक्चर में आपको देखने को मिलेगा शिलांग जो आपका एआरओ है वहाँ का army gd का हम लोग ओरिजिनल वाला paper लेकर के आए हैं, क्योंकि ओरिजिनल paper में जो हमारे पास फोटो आए थे उनके अंदर विजिबिलिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, इसलिए बच्चों उसको हमने टाइप करवा के आपके सामने हम लोग लेकर के आए हैं। ओरिजिनल paper आपको थंबनेल में देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो सीरीज में हम लोग रेगुलर आपके सामने एक प्रीवियस ईयर का paper हम लोग डिस्कशन करवाएंगे। तो आज आपके सामने जो फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे आपको दिख रहा है कि भारत सन में स्वतंत्र हुआ, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है कि इंडिया को इंडिपेंडेंट कब मिली है। तो सिंपल सा आप लोगों को पता होगा बच्चों, भारत स्वतंत्र कब हुआ है, तो हमारे यहाँ स्वतंत्रता जो अधिनियम आया है वो कब आया है, उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, तो भारत स्वतंत्र कब हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस में। यानी कि पहला जो क्वेश्चन आज का हमारा सीरीज का है इसमें ऑप्शन नंबर सी जो हमारा है बच्चों राइट है। ठीक है, भारत सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, आनंद मठ के लेखक कौन थे? आनंद मठ के लेखक पूछे हम लोगों से, एस सी बोस, बंकिम चंद्र चटर्जी, शरद चंद्र चटर्जी या रविंद्रनाथ चटर्जी। तो आपको तीन ऑप्शन लगभग एक जैसे दिए गए हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को पता ही होगा कि आनंद मठ के जो रचयिता है वो कौन है, बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। ऑप्शन बी जो है बच्चों हमारा वो राइट आंसर होगा, है ना। तो इससे हम लोगों को ये समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन हम लोगों से या तो है ना युद्ध के बारे में या फिर किसी अधिनियम के बारे में, खास करके जो संवैधानिक विकास के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, और दूसरा क्वेश्चन एक पुस्तक से संबंधित, खेल और खिलाड़ी से संबंधित, दिवस से संबंधित हमारे एग्जाम में हर बार previous paper में पूछे गए हैं, चाहे वो किसी भी एआरओ का paper रहा हो। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर क्या हो गया बच्चों, बंकिम चंद्र चटर्जी हो गया। ठीक है, आनंद मठ के रचयिता कौन हो गए, बंकिम चंद्र चटर्जी। फिर देखो झारखंड राज्य की राजधानी, तो ये तो मैं बार बार आपको हर लेक्चर में बोल करके आया हूं कि बेटा एक जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में हमेशा या तो किसी राज्य की राजधानी या फिर किसी पड़ोसी देश की राजधानी या फिर एशिया या किसी महाद्वीप की या कुछ न्यूज़पेपर में चर्चाओं में कोई देश रहा होगा उसकी राजधानी जरूर हम लोगों से पूछी जाती है। ठीक है, और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि झारखंड की राजधानी क्या है, तो झारखंड की राजधानी आपको पता होगा रांची है। ठीक है, रांची। बाकी जमशेदपुर हम जिसको टाटा नगर बोलते हैं, है ना, ये उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, खनन के लिए। इलाहाबाद आपको पता ही होगा उत्तर प्रदेश का एक शहर है जिसको हम प्रयागराज के नाम से जानते हैं, गंगा और यमुना नदी के संगम पर है। लखनऊ किस राज्य की राजधानी, उत्तर प्रदेश की राजधानी, किस नदी के किनारे बसी हुई है, तो आपको पता होगा, है ना, लखनऊ और जौनपुर दोनों गोमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। लखनऊ और जौनपुर दोनों किस नदी के किनारे हैं, गोमती नदी के किनारे हैं। नेक्स्ट हम लोगों से पूछा जा रहा है कि भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे। पहले राष्ट्रपति तो आप सभी को पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो कार्यकाल है वो सबसे बड़ा भी है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सबसे लंबे समय तक देश के राष्ट्रपति रहे हैं, ठीक है। लेकिन हमसे पूछा जा रहा है कि देश के दूसरे राष्ट्रपति कौन है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, डॉक्टर जाकिर हुसैन है। तो बच्चों पहले जो आप लिस्ट देखे होंगे यदि राष्ट्रपति महोदय की, तो आपको चारों राष्ट्रपति फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ आप देखेंगे तो देश के पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन और चौथे राष्ट्रपति थे वीवी गिरी, ठीक है। तो लेकिन हम लोगों से यहाँ पूछा जा रहा है दूसरे राष्ट्रपति कौन थे, तो दूसरे राष्ट्रपति कौन है बच्चों? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं, देश के दूसरे राष्ट्रपति है। और देश के पहले क्या है आपके उप प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री है तो आपको पता है सर प्रधानमंत्री तो जवाहरलाल नेहरू साहब थे। कौन थे? जवाहरलाल नेहरू साहब, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे अगला जो क्वेश्चन हमारा, यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? दूसरे जो हमारे राष्ट्रपति हुए हैं कौन हुए? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ हम लोग देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा है धार, थार का जो मरुस्थल है हमारा, कालाहारी और थार का मरुस्थल काफी है ना पूछा गया previous paper में। कालाहारी मरुस्थल जिसको हम लोग देख कर आए अफ्रीका महाद्वीप में, नामीबिया और बोत्सवाना में, ठीक है, ये भी previous paper में आपको काफी देखने को मिलेगा। और दूसरा हम लोगों से पूछा गया है कि थार का जो मरुस्थल है, कौन सा मरुस्थल बच्चों? थार का जो मरुस्थल है ये कहाँ पर स्थित है? तो थार का मरुस्थल है बच्चों भारत और पाकिस्तान की सीमा पर है ना। भारत का जो पश्चिमी भाग है राजस्थान है ना, वहां पर स्थित है कौन सा मरुस्थल? थार का मरुस्थल, थार डेजर्ट। कौन सा डेजर्ट? थार जो डेजर्ट है वो कहाँ पर स्थित है? भारत में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों ने देखा, ये भी भूगोल से ही संबंधित है। अगला आप देख रहे हैं ध्यानचंद का संबंध किससे है, तो हॉकी के जादूगर आपको पता ही होगा मेजर ध्यानचंद के बारे में। तो आप ध्यानचंद साहब के बारे में भी देखेंगे, कहीं ना कहीं आपको किसी न किसी paper में क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो ध्यानचंद जी का संबंध किससे? बेसबॉल से, टेबल टेनिस से, हॉकी से या क्रिकेट से, ठीक है। तो ध्यानचंद जी का संबंध है बच्चों किस खेल से? हॉकी से। हॉकी का जादूगर हम किसको कहते हैं? मेजर ध्यानचंद जी को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए question number seven. Question number seven है निम्नलिखित में से है ना किसे हम भारत के लौह पुरुष के नाम से जानते हैं? भारत के लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? ठीक है, तो लौह पुरुष के नाम से जिन्हें जाता है उन्हीं के है ना ऊपर हम लोग देखेंगे, उन्हीं की हम लोगों ने एक सबसे बड़ी प्रतिमा बनाई है। कहाँ पर? एक स्टेचू हम, हम लोगों ने क्या बनाया है, है ना, हमने स्टेचू ऑफ क्या बनाया बच्चों? यूनिटी बनाया है। स्टेचू ऑफ यूनिटी हम लोगों ने बनाया है कहाँ पर? स्टेचू ऑफ यूनिटी हमने बनाया है गुजरात की केवड़िया में। तो सरदार पटेल साहब को हम क्या कहते हैं बच्चों? सरदार पटेल साहब को कहते हैं भारत के लौह पुरुष, iron man of India. Bharat के लौह पुरुष के नाम से कौन प्रसिद्ध है? सरदार पटेल साहब। और सरदार पटेल साहब ही देश के पहले गृह मंत्री थे और भारत में जो देशी रियासत है उन देशी रियासतों का एकीकरण करने का जो जिम्मेदारी दिया गया था वो भी किसको दिया गया था? सरदार पटेल साहब को ही दिया गया था।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपने देख लिया सरदार पटेल साहब लौह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं। अगला हमसे पूछा जा रहा है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग जो होता है, ठीक है, तो हरा रंग किसका प्रतीक होता है? तो हम लोग देखते हैं हरी, हम भूगोल में कृषि से संबंधित जो क्रांतियां पढ़ के आते हैं तो हम हरित क्रांति में बताते हैं किससे, कृषि में खासकर गेहूं और चावल के उत्पादन से। ठीक है, तो कृषि की उपजाऊ क्षमता ज्यादा होगी तो हरी धरती क्या होगी, हरी भरी होगी। ठीक है, तो यहाँ पर हरा रंग का प्रतीक पूछा गया बच्चों हमसे, किसका प्रतीक पूछा गया, हरा रंग का। तो हरा रंग का प्रतीक हम किसको बताते हैं, धरती से संबंधित तथा समृद्धि। ठीक है, relation to soil and prosperity, है ना, धरती की उर्वरता से संबंधित तथा समृद्धि से संबंधित हम किसको मानते हैं, हरे रंग को मानते हैं। ठीक है, हरे रंग को किससे संबंधित माना जाता है, है ना, पृथ्वी की या धरती की उर्वरक क्षमता तथा समृद्धि से संबंधित माना गया है। अगला क्वेश्चन हम लोगों से इतिहास से पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन वेद है। ठीक है, सबसे प्राचीन वेद है ना, वेद हम कितने बताते हैं, चार। कौन कौन से हैं, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। ठीक है, कई बार हमसे पूछा जाता है संगीत का जनक किसे कहते हैं, सामवेद को कहते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया हम लोगों से सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है, तो बच्चों सबसे प्राचीनतम जो वेद है वो कौन सा है, ऋग्वेद है, है ना। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है, ऋग्वेद। और आपसे पूछे वेदों की संख्या कितनी है, तो वेदों की संख्या चार है। कौन कौन से वेद है, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। संगीत का जनक किसको कहते हैं, सामवेद को कहते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर टेन जो है हमारा वो है दिल्ली किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो दिल्ली है, आगरा है, इटावा है, हमीरपुर है, मथुरा है, है ना। ये शहर सारे के सारे किस नदी के किनारे बसे हुए बच्चों, यमुना नदी के किनारे। कौन कौन से, दिल्ली, दिल्ली के बाद में आगरा, आगरा के बाद में देखेंगे मथुरा, मथुरा के बाद में हम देखेंगे इटावा, इटावा के बाद में हमीरपुर, हमीरपुर और बांदा। ये सभी के सभी जो आपके शहर है ये किस नदी के किनारे बसे हुए हैं, यमुना नदी के किनारे बसे हुए हैं। किसके किनारे, यमुना, है ना। सरयू नदी के किनारे कौन बसा है, अयोध्या, ठीक है। और गोमती नदी के किनारे कौन है बच्चों, गोमती नदी के किनारे है लखनऊ और जौनपुर, लखनऊ और जौनपुर, है ना। गंडक नदी जो क्या करती है, बिहार में ऑक्सबो या गोखुर झील का निर्माण करती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, साइकिल का आविष्कार किसने किया था। अब देखो जीएस वाले पार्ट में भी कहीं ना कहीं साइंस के क्वेश्चन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। साइकिल का आविष्कार किसने किया था, पहला James Ritty, Baron Carlo Fontes, Dunlop या फ्रैंकलिन। तो आपने पता होगा जो फ्रैंकलिन है या बेंजामिन फ्रैंकलिन है, तो बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा तो तड़ित चालक बिजली की खोज की गई, है ना। बिजली गरजने की जो आपने घटनाएं देखी होगी, है ना, तड़ित चालक जिससे हम क्या करते हैं, उसके प्रभाव को कम करने का प्रयास करते हैं, उस तड़ित चालक की खोज किसके द्वारा, लाइटिंग कंडक्टर जिसको बोलते हैं, बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा की गई है, ठीक है। फिर डनलप आपने देखा होगा टायर बनाने, ठीक है, जेम्स रिटी नहीं, ये तो नहीं है। फिर कौन है, तो बच्चों बेरन कार्ल फोन जो दाइज है, इनके द्वारा किसकी खोज की गई थी, साइकिल की खोज की गई थी, ठीक है। और कहीं कहीं आप लोग देखेंगे मैकमिलन का नाम भी हम लोगों को देखने को मिलता है। तो ए ऑप्शन जो होगा बच्चों हमारा सही होगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। फिर आगे देखिए, भारत में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, है ना, भारत में स्थित सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट तो भारत में है नहीं, ये तो नेपाल में है, ठीक है। दूसरा है लिख रहा अनाईमुदी, तो अनाईमुदी भारत में तो है लेकिन ये भारत की सबसे ऊंची नहीं है, ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची है। सतपुड़ा तो ये पर्वत है बच्चों, सतपुड़ा क्या है, पर्वत है ना कि चोटी है, है ना। सतपुड़ा पर्वत है, इसकी सबसे ऊंची चोटी हम धूपगढ़ देखते हैं, और ये भी भारत की सबसे ऊंची चोटी नहीं है, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची है। कंचनजंगा जो है, जो कहाँ पर स्थित है, सिक्किम के पश्चिमी भाग में, सिक्किम के पश्चिमी भाग में eight five nine eight metre इसका हम लोगों को ऊंचाई मिलता है, है ना। ये भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है इन ऑप्शंस के बेसिस पर यदि हम लोग जा रहे हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को सबसे ऊंचा जो पर्वत चोटी मिला वो कौन सा है बच्चों, कंचनजंगा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर थर्टीन यदि हम देखें, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ है, यानी कि क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बच्चों हिस्ट्री से। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस आप सभी को पता होगा, यानी कि एक प्रश्न बच्चों हमारे परीक्षा में युद्ध से संबंधित भी पूछा जाना है, लगभग ये प्रीवियस ईयर का ट्रेंड रहा है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध रहा है बच्चों बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। बाबर और किसके बीच, इब्राहिम लोदी के बीच में। कब हुआ है, पंद्रह सौ छब्बीस में। अब ध्यान रखना पानीपत कहाँ पड़ता है, तो पानीपत सोनीपत ये सब कहाँ है, हरियाणा में है। कहाँ पर है, हरियाणा में है, वर्तमान हरियाणा राज्य में मिलता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बाद हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम लोगों को मिलेगा, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा। यानी कि देखो अभी आपको साइकिल वाला क्वेश्चन भी मिला, अब ये पक्षी वाला क्वेश्चन भी मिला, यानी कि आपका जीएस वाला जो पार्ट है उसमें कहीं ना कहीं एक आध दो क्वेश्चन फिफ्टीन में आपको साइंस भी देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है विश्व का सबसे बड़ा पक्षी अल्बाट्रॉस है क्या, शुतुरमुर्ग है क्या, मोर है क्या, या ईमू है क्या, ठीक है। तो सबसे बड़ा पक्षी और सबसे बड़ा अंडा हम लोग किसका मानते हैं, शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच का, ठीक है। सबसे बड़ा पक्षी है, सबसे बड़ा अंडा हम किसका बोलते हैं, शुतुरमुर्ग या ऑस्ट्रिच। ये अल्बाट्रॉस और पेट्रल जो है ना बच्चों, अल्बाट्रॉस और पेट्रल, ये दो आपके जीव जो कहाँ मिलते हैं, ठंडे क्षेत्र अंटार्कटिका महाद्वीप में।
कहाँ मिलते हैं? ठंडे क्षेत्र अंटार्कटिका महाद्वीप में मिलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 जो हमारे इस paper का जीएटी वाला जो पार्ट है हमारा जीएस वाला, उसके सेक्शन ए में जो हमारे 15 क्वेश्चन हैं उसका लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने है। और इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हम लोगों से, इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया था सबसे पहले? इलेक्ट्रॉन है ना, केमिस्ट्री वाला क्वेश्चन हम लोगों से पूछा है, बेसिक है, है ना। इलेक्ट्रॉन की खोज सबसे पहले किसके द्वारा की गई थी, है ना? J J Thomson, Rutherford, Kepler, James Chadwick. तो आप लोगों ने देखा होगा रदरफोर्ड ने परमाणु मॉडल हम लोगों को दिया है, ठीक है। केपलर ने ग्रह के गति संबंधित नियम के बारे में हमें बताया है। तो जे जे थॉम्सन साहब जो है, जिन्होंने सबसे पहले किसकी खोज की? इलेक्ट्रॉन की खोज की है, ठीक है। और कई बार पूछा जाता है इलेक्ट्रॉन के ऊपर कौन सा आवेश होता है, तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर बच्चों ऋणात्मक आवेश होता है, ठीक है। तो ये हमारा paper था प्रीवियस ईयर शिलांग एआरओ का, ठीक है। और इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि क्वेश्चंस के जो लेवल है हमारे कहीं बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि हमारा जीएस वाला पार्ट इतना वास्ट है, इतना बड़ा है, और क्वेश्चन एक या दो हमारे उस सब्जेक्ट के वेटेज के होते हैं, इसलिए बच्चों में पढ़ना पड़ेगा। हम किसी सब्जेक्ट स्पेसिफिक को छोड़ नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी मेरिट में एक एक नंबर हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो बच्चों इसी तरह के आपको प्रीवियस ईयर के paper के लेक्चर्स आपको मिलते रहेंगे। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मिलते हैं एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।